नेवले और पंडित की पत्ने की कहानी एक बार की बात है एक नेवले की मा उसके बच्च्पन में ही गुजर गई और वो बहुत रो रहा था तभी वहां से एक पंडित गुजर रहा था पंडित ने उस नेवले के बच्चे को उठाया और बोला ओ तेरी मा नहीं है कोई नहीं मैं तुझे पालूंगा और वो प्यार करते हुए उसे अपने घर ले आया जब वो घर पहुंचा तो उसकी पत्नी उनके बच्चे के साथ खेल रही थी उसने अपने पत्नी को बोला देखो मैं तुम्हारे ले क्या लाया हूँ इसकी मा गुजर गई है पत्नी ने बोला अच्छा कितने अफसोस की बात है उसने बच्चे को नीचे रखा और दोनों नेवला और बच्चे आपस में खेलने लगे पत्नी रसोई में खाना बनाने गई तो देखा पानी ही नहीं है उसने पत्नी को बोला अरे जी पानी खतम हो गया है मैं घड़ा लेके जा रही हूँ पानी लाने के लिए पंडित बोला मुझे भी जाना है काम पे तो पत्नी ने बोला अरे तो बच्ची को कौन देखेगा अरे कोई नहीं नेवला और ये बच्चा आपस में खेलेंगे नेवले ने काट लिया तो ऐसा कुछ नहीं होगा तुम चिंता मत करो ये खेलेंगे आपस पे कुछ नहीं होगा सिंता की कोई बात नहीं है मैं हूँ न ओ ठीक है फिर पत्नी निकल गई घड़ा लेके पानी भरने के लिए और पंडित भी निकल गया अपना काम करने के लिए वो दोनों तो चले गए नीवला और बच्चा आपस में मजे से खेलने लगे उने बहुत अच्छा लग रहा था नीवला कभी इधर जाता, कभी उधर जाता तभी वहाँ पे एक साप आया नीवले ने देखा ओ, मुझे बच्चे को बचाना होगा उसने साप को लिया और काटके फेक दिया और बच्चे को बचा लिया उसके मुपे पुरा खून लगा था क्योंकि उसने साप को मारा था उसे लगा जब मा आयेगी वो देखीगी मैंने कैसे बचाया तो जब पंडित की पत्नी वहाँ पहुँची है दया, इसने मेरे बच्चे को मार दिया करके उसने घड़ा नेवले की सरपे मारा और दौर के अंदर गई जब उसने अंदर देखा अरे बापरे, कितनी बड़ी गलती हो गई मेरा बच्चा नहीं मरा यह तो मेरे बच्चे को बचाया है नेवले ने आरे उसने साप को मारके मेरे बच्चे को बचाया मैं गलब मैंने घड़ा दे के उसको मार दिया बहुत बुरी हूँ मैं